नमस्कार। एक प्रश्न है, kundalini shakti jagran ke bad क्या dubara janm ho sakta hai? मैं विशेष दृष्टि डाल रहा हूं इस टॉपिक पर, ध्यान से समझिएगा। अगर किसी व्यक्ति ने kundalini jagran अनुभव कर लिया है, शक्ति अगर जागृत होकर मूलाधार चक्र से अगर थर्ड आई तक आ गई है, उसके सहस्रार चक्र अभी तक नहीं खुला है, तो उसका dubara janm हो जाएगा। अब क्यों, इसे जरा गौर से समझना है। जब किसी की मृत्यु होती है तो 10 द्वार है सूक्ष्म शरीर को निकलने के लिए, यानी कि आत्मा को निकलने के लिए, या जीव आत्मा आप समझ सकते हैं, जो हमारे सूक्ष्म शरीर है। अब कोई कोई ऐसा सोचेंगे कि ऐसा होता नहीं है सूक्ष्म शरीर या आत्मा, तो उनको मैं ये कहना चाहता हूँ, देखिए आपके अंदर जो सेंसेशन है, आप जहाँ भी ध्यान देते हैं वहाँ एक, जहाँ भी अटेंशन लाएंगे तो वहाँ एक सेंसेशन स्टार्ट हो जाता है। एक है इसमें कुछ जो निकल जाने के बाद यह शरीर ठंडा पड़ जाता है, पीला पड़ जाता है, पीप से भर जाता है। तो ज़रूर कुछ है जो निकलने के बाद ये शरीर मृतक डिक्लेयर कर दिया जाता है। तो आपको ये समझने की आवश्यकता है कि क्या निकलता है, उसी को मैं कहता हूँ जीव या जीवात्मा या सूक्ष्म शरीर। तो उसको निकलने के लिए 10 द्वार है। कौन-कौन से द्वार है? आपके 2 कान, 2 आंख, नाक के 2 छिद्र, मुख, मल त्यागने का रास्ता और प्यास पेशाब त्यागने का रास्ता, ये 9 द्वार और आपका एक ब्रह्मरंध्र जो सहस्रार चक्र खुलता है, जो ब्रह्मरंध्र खुल जाता है तब, तब वो ब्रह्मरंध्र है। ये 10 द्वार है। तो kundalini jagran ke bad अगर वो शक्ति बस थर्ड आई तक या कहीं आके रुकी है, सहस्रार चक्र नहीं खुला, यानी कि ब्रह्मरंध्र अभी तक खुला नहीं है, तो आत्मा को एग्जिट इधर से करने के लिए पॉसिबल नहीं है। आत्मा जो जीवात्मा है या जीव आप कुछ भी कहिए, वो इस, इस द्वार को छोड़कर दूसरे द्वार के द्वारा ही निकलेगा। उसने जैसा कर्म किया है, जैसी चेतना की डेवलपमेंट हुई है, उसी द्वार से निकलेगा। अगर उसकी चेतना की डेवलपमेंट नीच हुई है तो नीचे के द्वार से निकलेगा। तो इस तरीका से कोई एक दूसरे द्वार के द्वारा ही एग्जिट होगा।
यहाँ से एग्जिट अगर होता है, यहाँ से जब निकलता है तो दोबारा उसका जन्म नहीं हो सकता है। अब kundalini jagran ke bad अगर किसी का kundalini shakti यहाँ तक आ गई है, सहस्रार तक, सहस्रार खुल चुका है, जिसको यहाँ पर थोड़ा चींटी रेंगने के जैसा महसूस होता है, यहाँ से थोड़ा एनर्जी पूरे मूलाधार चक्र से सुषुम्ना नाड़ी से प्रवाहित होकर पतली सी एक एनर्जी का फ्लो पूरे सहस्रार तक अगर आता है और यहाँ स्पेस खाली खाली महसूस होता है, तो आप समझ लीजिए कि आपका सहस्रार चक्र खुल चुका है। और सहस्रार में हजारों पेटल्स की कमल के फूल दिखाए जाते हैं। तो इसका अर्थ यही है कि सहस्रार खुलते हैं और धीरे-धीरे हमारे अंदर के जो कुछ बची हुई संस्कार वासनाएं रहती है वो धीरे-धीरे समाप्त हो जाती है। मूल बात यह है कि जिसका सहस्रार चक्र खुल चुका है उसका दोबारा जन्म नहीं होगा। कैसे? अगर वह, अगर वह आत्मा अगर सहस्रार के द्वारा ब्रह्मरंध्र खुल चुका है तो इसके द्वारा एग्जिट होती है तब। अगर मृत्यु के समय उसने ये संकल्प ले लिया कि मुझे अभी फिर से इस संसार में आना है, कोई कार्य करना है, अगर वो कॉन्शियसली इस द्वार से नहीं निकला, कॉन्शियसली किसी अन्य द्वार से निकल गया, तो उसकी जन्म फिर होना ही है, क्योंकि इस प्रकृति के चक्र में फिर से वो आ जाएगा। तो कॉन्शियसली वो डिसाइड भी कर सकता है कि मुझे कौन से द्वारों के साथ निकलना है। अगर वह एक योगी है, यानी कि उसने kundalini jagran अनुभव कर चुका है, सहस्रार चक्र खुल गया है, वही यह कर सकता है, दूसरे ये नहीं कर सकता है। Only he can consciously come out or can exit through Sahasrara. तो मूल बात यही है। धन्यवाद।